किया की गाड़ी करने वाली है मार्केट में एक बड़ा धमाका। जी हाँ दोस्तों, मैं बात करने वाला हूँ Kia grand carnival की, जो कि अगले महीने ही लॉन्च होने वाली है। और किया ने इसमें बहुत सारे अपडेट दिए हैं और इसके फीचर देखकर आपके एक्सप्रेशन कुछ ऐसा होगा।
ये क्या बात ये क्या बात करता है यार?
तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो और आपको बताते हैं इसके नए फीचर्स के बारे में और इसमें क्या क्या स्पेसिफिकेशंस आपको मिलती है। दोस्तों, जिसने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं हम इसकी की की, जो कि कुछ इस प्रकार की आती है। इसमें कौन से फ़ंक्शन किया सेल्टोस से ज़्यादा है, इसे आप देख ही सकते हैं। और इस वाले बटन के लॉन्ग प्रेस से डोर ऑटोमेटिक जो है खुल जाता है। दोस्तों, अगर हम इसकी लंबाई की बात करें तो ये काफ़ी ज़्यादा है। और दोस्तों, ये गाड़ी जो लोग फैमिली के साथ जाते हैं उसकी रिक्वायरमेंट पूरी करने वाली है, क्योंकि यह आपको 11 seater में मिलती है। इसी वजह से इसका नाम grand carnival रखा गया है। तो इसमें सभी चीज़ें भी आपको ग्रांड ही मिलेगी। और अब बात करते हैं इसकी लुक्स की, तो एक शानदार लुक के साथ ही है आपको मिलती है, जो कि नए डिज़ाइन के साथ है। और इसकी सभी लाइटें मल्टीपल एरे के साथ मिलती है और 18 इंच के एलो व्हील्स आपको मिलते हैं, जो कि चारों डिस्क ब्रेक के साथ आपको मिलते हैं। अब बात करते हैं इसकी सीटिंग की, तो आपको बैक रो कुछ इस प्रकार की मिलती है, आप देख ही सकते हैं, और आगे की रो कुछ इस प्रकार की मिलती है। जैसे कि मैं दिखा सकता हूँ, इसमें आगे से पीछे तक का फोटो आपको दिखा सकता हूँ मैं। और एक सनरूफ आपको आगे वाली सीट के ऊपर मिलता है और इस पर पूरी तरह कांच का यूज किया गया है। और आगे का रूप थोड़ा छोटा है, अगर हम पीछे वाले रूप की बात करें तो यह आगे वाले रूप से थोड़ा बड़ा है। और पीछे से कुछ इस प्रकार देखने का लुक आपको मिलता है। और पीछे की तरफ केवल कार्निवल की बैजिंग आपको मिलती है, कहीं पर भी grand carnival आपको लिखा हुआ नहीं मिलेगा, सभी जगह कार्निवल ही लिखा हुआ है, कार्निवल की बैजिंग ही आपको मिलेगी। और ऊपर की तरफ से दोनों सनरूफ कुछ इस प्रकार की आपको नजर आती है। और पीछे से यह खोलने पर कुछ इस प्रकार दिखाई पड़ती है। पीछे की तरफ जो है ज़्यादा सामान नहीं रख सकते। वैसे आप इसकी पिछली सीट को जो है फोल्ड भी कर सकते हैं और इसके बाद यह सेवन सीटर आपकी बन जाती है, यानी कि 11 seater से आपकी सेवन सीटर बन जाएगी अगर आप पिछली सीट को फोल्ड कर देंगे। और पिछली सीट फोल्ड करने के बाद यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्पेस आपका बन जाता है, आप इसे अच्छी तरह कुछ भी सामान इसमें रख सकते हैं। अब बात करते हैं इसके Interior की, तो यह आपको काफ़ी सही मिलते हैं। यह आपको पहले थर्ड जनरेशन में भी देखने को मिलता था। अब बात करते हैं इसके इंजन की, तो यह आपको डीजल इंजन के साथ मिलती है, जो कि 2.2 टर्बो डीजल इंजन के साथ आती है। और इसकी पावर लगभग 200 हॉर्स पावर के आसपास है। और अगर हम इसके टॉर्क की बात करें तो यह 440 टॉर्क के आसपास देखने को मिलती है। और अगर हम इसकी फ्यूल टैंक की बात करें तो यह बहत्तर लीटर के फ्यूल टैंक के साथ आपको देखने को मिलेगी। हालांकि ये अभी तक इंडिया में लॉन्च नहीं हुई है।
और अगले ही महीने जो है लॉन्च हो जाएगी। और स्टीयरिंग के सामने आपको डिजिटल मीटर देखने को मिलेगा और सभी लाइटें जो है ऑटो फ़ंक्शन के साथ आती है और इसमें आपको क्रूज़ कंट्रोल भी जो है मिलता है, जो कि स्मार्ट क्रूज़ कंट्रोल के साथ आती है। और सामने 12.3 इंच की मेन डिस्प्ले आपको देखने को मिलती है, जिसका लुक बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लगता है। पहले से यह डिस्प्ले बहुत ज़्यादा बड़ी है। अगर हम इसके कंट्रोलर सिस्टम की बात करें तो यह भी आपको पूरा का पूरा डिजिटल देखने को मिलेगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख ही सकते हैं, सभी चीज़ जो है यहाँ टच करने से ही आपका कंट्रोल हो जाएगी। वैसे दोस्तों, आपको कैसी लगी ये गाड़ी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। और आगे आप किस गाड़ी की जानकारी चाहते हैं हमें कमेंट ज़रूर करें। और ऐसी और वीडियोज़ के लिए वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में।